हेलो, सभी को नमस्कार। क्या मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं? हेलो, आ, क्या मेरी आवाज़ आ रही है? आप अगर मैसेज कर दें चैट बॉक्स में। Am I audible? Okay. सभी को आ, नमस्कार। आज के इस सत्र में जो टीचर एजुकेशन इन इंडिया के फेसबुक लाइव पेज के ऊपर होने जा रहा है, उसमें आप सभी का मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं और साथ में मैं धन्यवाद करना चाहूँगा डॉक्टर सोमू सिंह जी का कि he has invited me to deliberate on this issue that is qualitative data analysis, गुना गुणात्मक आंकड़ों का विश्लेषण शोध में या अनुसंधान में किस प्रकार से किया जाए, उसके ऊपर बातचीत करने के लिए मुझे जो है वो यहाँ पे इनवाइट किया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और this is I think what I have heard about that this is the largest group of teacher educators in India, and not only teacher educators from different universities and colleges, uh, but also the prospective teachers, the research scholars are also the part of this, uh, the largest group of teacher educators, that is teacher education in India, and it is contributing uh, on a larger scale during this uh, lockdown period towards the betterment of our prospective teachers and research scholars, and uh, satisfying their academic needs and research needs through different type of lectures which are being organized uh, on this platform, virtual platform. So very welcome and uh, uh, thank you to all. So let us deliberate, uh, let us discuss on this uh, topic, very important topic in the field of research, that is qualitative data analysis. जो गुणात्मक आंकड़े हैं उनका विश्लेषण किस प्रकार से किया जाए। तो ये जो आज का व्याख्यान रहने वाला है इसको मैं तीन चार हिस्सों में जो है या तीन चार जो इसके मेन एस्पेक्ट्स हैं या डायमेंशंस हैं उनके ऊपर जो है वो मैं फोकस करूंगा। और इसके साथ साथ ये जो क्वालिटेटिव डेटा का को एनालाइज कैसे करना है उसके बारे में जो है, हालांकि वन आवर का टाइम हम उसमें उतना नहीं, लेकिन जो मेन इसके बेसिक एस्पेक्ट्स हैं, जो इसके आधारभूत अंग हैं, उनके ऊपर मैं कुछ प्रकाश डालने की जो है वो कोशिश करूंगा। सो, सबसे पहले बात करते हैं क्वालिटेटिव डेटा और क्वांटिटेटिव डेटा की एक ब्रीफ सी बात कि क्वालिटेटिव डेटा और क्वांटिटेटिव डेटा में जो बेसिक एक डिफरेंस आता है वो क्या। एक तो डिफरेंस ये आता है कि जो आपके पास the quantitative data it is in the form of numbers, whereas the qualitative data it is in the form of words, it is in the form of views, it is in the form of opinions. आपके पास शब्दों के रूप में, विचारों के रूप में, या पिक्चर्स के रूप में, सिंबल्स के रूप में जो डाटा है वो कहलाता है आपका क्वालिटेटिव डेटा। पिक्चर्स के रूप में हो सकता। अब उस डेटा से अर्थ कैसे निकाला जाए, उसका विश्लेषण करके जो उसके अंदर छुपा हुआ अर्थ है उन शब्दों के अंदर, उन विचारों के अंदर, उसको कैसे निकाला जाए, ये बहुत एक टेक्निकल तकनीकी प्रक्रिया है। It requires higher level of creativity, higher level of synthesis power within the researcher, कि जो एक हम जिसको बोल सकते हैं कि सृजनात्मकता जो है उसका होना बहुत ज्यादा जरूरी है अगर QualitativedataAnalysis की प्रोसेस में हमने आगे बढ़ना है। सो क्वालिटेटिव डेटा आपके पास शब्दों के रूप में आएगा, विचारों के रूप में आएगा। एक बात तो ये होगी। क्वालिटेटिव डेटा की दूसरी जो कैरेक्टरिस्टिक होती है that it is voluminous in nature, बहुत ज्यादा होगा, आपके पास ऐसे भीड़ होगी उसकी, मतलब बहुत ज्यादा ढेर आपके पास इकट्ठा हुआ होगा। आप एक क्वेश्चन पूछेंगे, मोस्टली ओपन एंडेड होता है, क्वेश्चनियर बेस्ड या आपके पास इंटरव्यू बेस्ड डेटा होगा या ऑब्जर्वेशन बेस्ड डेटा होगा, आपने ऑब्जर्व की होगा किसी सिचुएशन को सोसाइटी में जाके, या आपने इंटरव्यूज लिए होंगे, या आपने कोई टेक्स्ट को जो है वो पढ़ा होगा, डॉक्यूमेंट्स को जो है वो पढ़ा होगा। तो आपके पास जो डेटा आएगा वो बहुत ज़्यादा वॉल्यूमिनस होगा, बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा होगा कि जिसको आपको देख के लगेगा कि अब इसका किया क्या जाए। एक ही क्वेश्चन के ऊपर अगर वो ओपन एंडेड क्वेश्चन है और अगर आप उसके ऊपर सौ लोगों से भी डाटा ले रहे हैं तो वो सौ लोगों का जो डाटा होगा वो उसी एक क्वेश्चन के ऊपर वो एक आदमी चार विचार भी दे सकता है, वो अपने पांच व्यूज भी दे सकता है। अब आपके पास उन पांच विचार अगर सौ हैं और पांच पांच भी अगर मान लो दे के चलते हैं, हमारे पास अगर चार सौ विचार भी इकट्ठा होता है, हम ये मान के चलते हैं कि कुछ लोगों ने रिस्पॉन्ड ही नहीं किया, ऐसी सिचुएशन भी आएगी। There are respondents who will not respond to that question, but there will be the respondents who will have multiple responses to that question. आपके पास अब 400-500 आंसर्स को कंपाइल करना है, they are to be organised. कैसे उसको ऑर्गेनाइज किया जाए, कैसे उसको उसको पूरा का पूरा थीसिस या डेजर्टेशन में तो नहीं हम लिख सकते।
उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? उसके लिए हमें उसको ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। जो गागर में सागर भरने वाली बात होती है वो QualitativedataAnalysis में आती है कि आपके पास इतना ज्यादा डेटा होगा वॉल्यूमिनस। और एक और इसकी कैरेक्टरिस्टिक है कि ये डेटा बहुत अनसिस्टमेटिक सा होता है। मतलब आपको ओपन एंडेड क्वेश्चंस जो होते हैं उन ओपन एंडेड क्वेश्चंस में जो इंटरव्यू से या आपके क्वेश्चनियर से आते हैं उसमें जो रिस्पॉन्स आएंगे, जो उत्तर आए होंगे, जो विचार आए होंगे, कई विचार ऐसे होंगे जो एक से मिलेंगे, कई जो विचार होंगे किसी ने, व्यक्ति ने किसी और जगह की बात की होगी, किसी ने किसी चीज की बात कर दी होगी, किसी ने किसी कंटेक्स्ट में बात की होगी। कंटेक्सचुअलाइजेशन क्वालिटेटिव रिसर्च में बहुत ज्यादा जरूरी है। बिना कंटेक्सचुअलाइजेशन के रिसर्च जो है वो नहीं चल सकती है। तो वो बहुत वॉल्यूमिनस होगा, अनसिस्टमेटिक सा डेटा होगा। What, how to analyse that, उसको विश्लेषण कैसे उसका करना है, उसका अर्थ कैसे निकालना है, to find out the inherent meaning in that data, unsystematic data उसमें से निकाल के लाना, ये रिसर्चर की क्रिएटिविटी है। Here requires the synthesis ability within the researcher, कि रिसर्चर के अंदर सिंथेसिस की एबिलिटी होना बहुत ज्यादा आवश्यक है। तो क्वालिटेटिव डेटा आपका इस तरह का आएगा। अब जब इस तरह का डेटा वॉल्यूमिनस आ रहा है आपके पास, अनसिस्टमेटिक सा है, कैसे इसको किया जाए? तो सबसे पहली जो आपके पास देखिए बात आती है जब भी हम क्वालिटेटिव रिसर्च में जाते हैं या इस डेटा को हमने एनालाइज करना होता है, तो सबसे पहले बात आती है कि इस डेटा को ऑर्गेनाइज कैसे किया जाए। एक तो ये आती है, और दूसरा कि क्वालिटेटिव रिसर्च जो है उससे पहले कि क्वालिटेटिव रिसर्च में क्या क्या, देखिए क्वालिटेटिव रिसर्च में आपका इंटरव्यू बेस्ड डेटा है, डॉक्यूमेंट्री अगर आप एनालिसिस कर रहे हो, मतलब किसी डॉक्यूमेंट्स को पढ़ रहे हो, that is again qualitative research, वो भी उसी एम्बिट में आती है। आपके पास जो है अगर कोई डिस्कोर्स है, देखिए डिस्कोर्स एनालिसिस आप लोगों ने ये शब्द सुने होंगे। डिस्कोर्स एनालिसिस की जब हम बात करते हैं तो डिस्कोर्स दो तरह के हैं, एक टेक्सचुअल डिस्कोर्स है और एक कन्वर्सेशनल डिस्कोर्स है। अब कन्वर्सेशनल डिस्कोर्स को किस तरह से जो है एनालाइज किया जाए। Conversational discourse suppose within classroom, classroom के अंदर जो टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में बातचीत होती है, टीचर पढ़ाता है, टीचर पूछता है, क्वेश्चन uh, आगे रखता है, बच्चे उसका आंसर देते हैं, तो वो जो डिस्कोर्स चला हुआ है that is a conversational discourse. अब उस कन्वर्सेशनल डिस्कोर्स को किस तरह से उसका विश्लेषण किया जाए, क्या तरीका होगा, it is also under the ambit of qualitative research. फिर एक डिस्कोर्स एनालिसिस होता है टेक्सचुअल डिस्कोर्स।
कि आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट में कोई जो है वो टेक्स्ट लिखा हुआ है और उस टेक्स्ट में जो है वो कोई आपको बातचीत या किसी कहानी के बारे में, तो वो आपके पास है, तो वो टेक्सचुअल डिस्कोर्स है, उसको कैसे एनालाइज करना है, उसका विश्लेषण कैसे करना है, तो टेक्सचुअल ये discourse analysis also falls under qualitative research. Then narrative analysis, छोटी छोटी short stories, anecdotes, these are also under the ambit of this qualitative research. Then documentary analysis, again under the ambit of qualitative research, text books हैं या कोई और मैगजीन्स हैं। फिर इंटरव्यू बेस्ड डाटा है, उसमें इंटरव्यू आप लेके आते हैं, आपके पास बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर आएंगे, उनको एनालाइज करना है, ये फिर आपका क्वालिटेटिव रिसर्च के अंडर आता है। फिर उसके साथ साथ आपका ऑब्जर्वेशन है, आप किसी सिचुएशन को ऑब्जर्व कर रहे हैं, कहीं पे जाते हैं सिचुएशन, मान लो किसी इंस्टीट्यूशन में जाते हैं, वहां आप ऑब्जर्व करते हैं कैसे कौन सी एक्टिविटीज चल रही हैं, तो वो आप फिर उसको उस ऑब्जर्वेशन को ऑन पेपर्स आप नोट करते हो, तो वो नोट करके फिर उसमें से क्या चीज निकल के आ रही है, again under the this realm of this qualitative research. फिर आपका विजुअल मीडिया है, विजुअल मीडिया में जैसे मान लो ये डिस्कोर्स फेसबुक के ऊपर अभी अगर चला हुआ है, तो आप इसको एनालिसिस, अगर this is a visual media में आपका ये डिस्कोर्स चला हुआ है, इसको एनालाइज करना है अगर आपने कि कैसे सिखाया जा रहा है, किस तरह से कंटेंट को जो है वो कवर किया जा रहा है, क्वालिटी क्या है कंटेंट की, आ, जो प्रेजेंटर है उसकी प्रेजेंटेशन स्किल्स कैसी हैं, ये सारा का सारा अगर आप इसका विश्लेषण करना चाहते हैं, again it will be under the realm of this qualitative research. So ये बहुत क्वालिटेटिव रिसर्च जो है वो अपने आप में बहुत सारी चीजें समेटे हुए है और इसमें जो आपके पास डाटा आएगा वो बहुत ज्यादा वॉल्यूमिनस डाटा होता है, बहुत ज्यादा अनसिस्टमेटिक सा होगा, लेकिन आपका काम है कि उस डाटा को सिस्टमेटिकली ऑर्गेनाइज किया जाए। अब बात करते हैं कि इस डाटा को जो है वो ऑर्गेनाइज जो हम करने की बात कर रहे हैं, इसको करने के तरीके क्या हैं, इस डाटा को ऑर्गेनाइज करने के तरीके क्या हैं। देखिए, इस डाटा को करने के हमारे पास अलग-अलग पांच छह तरीके हैं। जब क्वालिटेटिव डाटा हमारे पास आता है तो हम उसको पांच छह तरीकों से ऑर्गेनाइज, पहले तो इसको ऑर्गेनाइज करना है। जैसे क्वांटिटेटिव डाटा होता है, आप उस क्वांटिटेटिव डाटा को स्कोरिंग करके एक टेबुलर फॉर्म में लाते हो, मास्टर चार्ट बनाते हो, और फिर मास्टर चार्ट से अगर आपने वो खुद करना है तो आप उसके ऊपर स्टेटिस्टिकल टेक्निक्स लगाते हो, या आप उस मास्टर चार्ट के डाटा को you transfer it to the SPSS और एमएस एक्सेल और any other statistical software for analysis. तो वही चीज आपके पास ये है कि ये जो है डाटा, इसको ऑर्गेनाइज कैसे किया जाए, तो इसके लिए हमारे पास पांच छह तरीके हैं। सबसे पहली बात जो इसमें हमारे पास आती है कि किस तरह से इसको किया जाए, सबसे पहले कि आप इसको ग्रुप वाइज कि जो आपके रिस्पोंडेंट्स हैं जिनसे आप डाटा लाए हैं, आप ग्रुप वाइज जो है वो आप उसको ऑर्गेनाइज करते जाइए। जैसे मान लो आपने रिसर्च कर रहे हैं आप कि जो स्कूल प्रबंधन समितियां हैं वो किस तरह से काम करती हैं, उनकी फंक्शनिंग क्या है, आप उनका मूल्यांकन करने जा रहे हो, ठीक है। तो उसमें क्या होगा कि आपने स्कूल टीचर से भी डाटा लिया, उनके इंटरव्यू लिए या उनसे आपने प्रश्नावली जो थी के आधार के ऊपर आपने डाटा जो है वो एकत्रित किया, या आपने जो कम्युनिटी मेंबर्स हैं या स्कूल मैनेजमेंट कमेटी जो है, प्रबंधन समिति के जो सदस्य हैं, उनसे भी आपने डाटा लिया। अब आपके पास दो तरह के रिस्पोंडेंट्स आ रहे हैं, एक टीचर्स का ग्रुप है रिस्पोंडेंट्स का, एक ग्रुप रिस्पोंडेंट्स का है एसएमसी मेंबर्स का, प्रबंधन समिति के जो सदस्य हैं उनका। अब आप उस डाटा को जो अलग अलग ग्रुप से आया है आप उसको ग्रुप वाइज ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। एक तरीका तो ये है कि आप उसको ग्रुप वाइज करिए ऑर्गेनाइज, और ग्रुप वाइज ऑर्गेनाइज के करने के बाद कौन सा रिस्पोंडेंट्स का ग्रुप उसके बारे में क्या वहां पे जानकारी दे रहा है या क्या चीज वहां से निकल के आ रही है वो आप वहां पे रखिए। स्कूल प्रबंधन समिति के सदस्य क्या बोल रहे हैं, तो एक तो वो तरीका है। दूसरा तरीका जो आता है कि हम इस तरह के डाटा को जो हमारे पास वॉल्यूमिनस होता है, बहुत ज्यादा होता है, उसको हम इंडिविजुअल वाइज जो है वो ऑर्गेनाइज करें। हालांकि इंडिविजुअल वाइज जब हम अरेंज करते हैं तो हम क्या करते हैं कि एक इंडिविजुअल ने जो उसके बारे में बोला, फिर जब उसका एनालिसिस हो जाता है फिर हम दूसरे इंडिविजुअल का, और एक इंडिविजुअल ने जो पहले वाले ने बोला होगा किसी भी इश्यू के बारे में, किसी भी क्वेश्चन, रिसर्च क्वेश्चन के बारे में जो उसने अपने विचार दिए होंगे, उसके विचारों को अगले इंडिविजुअल के साथ या तो वहां पे कॉन्ट्राडिक्ट करवाया जाएगा या उसको सपोर्ट करवाया जाएगा या उसको इंटर रिलेट करवाया जाएगा, बट वो बहुत लेंथी प्रोसेस चली जाती है। ये जो इंडिविजुअल बेस के ऊपर हम लोग एनालिसिस करते हैं ये उसी केस में करते हैं जब हमारे पास थीम ऐसा हो या रिसर्च क्वेश्चन ऐसा हो जिसमें हमने बहुत ज्यादा रिस्पोंडेंट्स ना लेने हो, तब हम इंडिविजुअल वाइज करते हैं। जैसे सपोज हमारा कोई एक ऐसा रिसर्च क्वेश्चन है कि हम पॉलिटिकल किसी इश्यू के बारे में जानना चाहते हैं, ठीक है, और उसमें हम पॉलिटिकल इश्यू के बारे में जानने के लिए हम तीन चार पॉलिटिकल लीडर्स, अलग अलग पॉलिटिकल ग्रुप के, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी के लीडर से हम उसके बारे में बात करते हैं, उनका इंटरव्यू कंडक्ट करते हैं, और फिर अब उस इश्यू के बारे में उन लीडर्स की क्या धारणा है, क्या विचार हैं, उनको हम एक एक करके जो है वो एनालाइज करेंगे एक एक पॉलिटिकल लीडर के लिए कि इस लीडर ने इस विषय के बारे में ये बात कही, इसने ये बात कही, इन दोनों में ये कॉन्ट्राडिक्शन थी या ये दोनों यहाँ पे एक ही तरह का विचार रखते हैं। तो ये एक डाटा को ऑर्गेनाइज करने का एक तरीका ये भी आता है। एक तरीका हमारे पास जो आता है कि हम डाटा को, जो क्वालिटेटिव डाटा है, उसको रिसर्च क्वेश्चन के आधार के ऊपर या जो हमारा इश्यू है, रिसर्च इश्यू, जो major issue which is in hand, जिसके ऊपर हम लोग रिसर्च कर रहे हैं, उस थीम को ध्यान में रखते हुए डाटा को ऑर्गेनाइज, थीम वाइज या रिसर्च क्वेश्चन वाइज जो है डाटा को ऑर्गेनाइज किया जाता है। कि आपका पहला रिसर्च क्वेश्चन जो शोध का प्रश्न है, वो उस शोध प्रश्न से संबंधित जो डाटा होगा, उस शोध प्रश्न से संबंधित डाटा को एक अलग से जो है वो ऑर्गेनाइज किया जाएगा। दूसरा जो होगा उसको अलग से, और दूसरे शोध प्रश्न से संबंधित जो आपके पास विचार आए होंगे उनको अलग से ऑर्गेनाइज किया जाएगा। तीसरे को जो है वो अलग से ऑर्गेनाइज किया जाएगा। ठीक है, अब इसमें क्या इश्यूज होते हैं जब हम रिसर्च क्वेश्चन वाइज या रिसर्च इश्यू वाइज जब हम ऑर्गेनाइज करते हैं, तो कई बार जो है वो डाटा जो है वो डीकंटेक्चुअलाइज हो सकता है, मतलब संदर्भ से बाहर जा सकता है। देखिए, एक बात मैं आप लोगों से ये शेयर करना चाहूंगा कि जब भी हम गुणात्मक शोध करते हैं या जिसमें हमारे पास क्वालिटेटिव डाटा होता है, उसको उसमें दो चीजें क्वालिटेटिव रिसर्च में बहुत ही महत्वपूर्ण है, और वो महत्वपूर्ण चीजें दो कौन सी हैं? वो पहली चीज जो है वो है एक तो कि रिसर्च, क्वालिटेटिव रिसर्च में sampling is not important, sample size is not important, कि आपके पास कितना सैंपल साइज है, आप कितने लोगों से डाटा लेके आए। No, because in qualitative research you are not going for generalization of the findings. First thing, you are actually going to contextualize the phenomenon. जिस भी घटना का, जिस भी इवेंट का आप जो है वहां पे अध्ययन कर रहे हैं, जिसको आप स्टडी कर रहे हैं साइंटिफिकली, वैज्ञानिक तरीके से, जिसका घटना का सामाजिक घटना है, शैक्षिक घटना है, ठीक है, राजनीतिक घटना है, उसका अगर आप अध्ययन कर रहे हैं तो उसमें कंटेक्स्ट, संदर्भ बहुत महत्वपूर्ण है। और ये हमें देखना होगा कि हमारे पास मेथडोलॉजी जो है वो एक ही रहेगी, चाहे वो किसी फॉरेन के ऑथर ने दी हो, चाहे वो किसी इंडियन ऑथर ने वो मेथड दिया हो, विधि दी हो कि आप इस तरीके से डाटा को एनालाइज करिए या उसका विश्लेषण करिए, बट विधि वो रहेगी, लेकिन संदर्भ जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है। किस संदर्भ में, किन परिस्थितियों में वो विधि जो है वहां पे प्रयुक्त हो रही है, एम्प्लॉय की जा रही है, उसका आपने ध्यान रखना है। So the contextualization is very important.
आप हिमाचल में कोई स्टडी कर रहे हैं या उत्तर प्रदेश में कोई स्टडी कर रहे हैं, आप मध्य प्रदेश के ट्राइबल पॉपुलेशन के ऊपर स्टडी कर रहे हैं या आप हिमाचल प्रदेश के ट्राइबल पॉपुलेशन के ऊपर स्टडी कर रहे हैं। मान लीजिए वो एथनोग्राफिक स्टडी है, suppose it's an ethnographic study और a critical ethnographic study, and you are uh, researching on the tribal people of uh, Himachal Pradesh and comparing it with the uh, this uh, the tribal people of Madhya Pradesh. अब आपके पास वहां पे हिमाचल के जो लोगों का, ट्राइबल लोगों को वहां का संदर्भ क्या है, परिस्थितियां क्या हैं, उनका सांस्कृतिक परिवेश कैसा है, उनका सामाजिक परिवेश कैसा है, उन बातों को ध्यान में रखते हुए उस घटना का विवरण जो है वो देना पड़ेगा, उसकी व्याख्या जो है वो वैसे ही देनी पड़ेगी। जबकि मध्य प्रदेश के ट्राइब्स के ऊपर अगर आप रिसर्च कर रहे हैं, शोध कर रहे हैं, तो आपको वहां का सामाजिक परिवेश कैसा है, वहां का सांस्कृतिक वातावरण कैसा है उन लोगों का, वहां के लोगों का जो खान पान कैसा है, वहां के लोगों का किस तरह का रीति रिवाज है, उन परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए उस घटना का विवरण देना पड़ेगा। We can not see the situation with the same eye and with the same bent of mind. एक ही एटीट्यूड के साथ हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। कंटेक्सचुअलाइजेशन बहुत जरूरी है। तो जब हम रिसर्च क्वेश्चंस के आधार के ऊपर, शोध प्रश्नों के आधार के ऊपर जब एनालिसिस करते हैं, तो हमें यह ध्यान रखना होगा कि जिस उन परिस्थितियों से वो जो है वो बाहर ना जाए। जो भी हम जिसकी भी व्याख्या करें वो परिस्थितियों में रहते हुए, कंटेक्स्ट के अंदर रहते हुए जो है वो वहां पे हम सारी चीज बताएं। और एक और चीज होती है कि जब हम ये सोचते हैं कि शोध प्रश्नों के आधार के ऊपर डाटा को ऑर्गेनाइज करना है, या जो आपका मेन इशू है उस इशू के आधार के ऊपर कि एक इशू ये है तो इसका डाटा ऐसे ऑर्गेनाइज हो गया, दूसरा इशू ये है तो इसका डाटा ऐसे ऑर्गेनाइज हो गया, तो यहां पे एक समस्या और आती है। इसकी एक और समस्या है, हम इसमें पहले से ही ये मान के चल रहे हैं कि हमारी समस्या ये है और इस समस्या के लिए हमें इस तरह का डाटा चाहिए होगा। लेकिन हो सकता है जब आप फील्ड में जाएं, आप जब सोशल सेटअप में जाएं, सिचुएशन में, उस परिस्थिति में जाएं, वहां पे आपको ऐसा डाटा भी मिले जो आपने वहां पे पहले जो है इमेजिन ही ना किया हो, उसके बारे में सोचा ही ना हो। ऐसी चीजें भी वहां पे उस घटना के बारे में आपको, तो आप तो पहले ही थीम को लेके या क्वेश्चन को लेके गए हैं या इश्यू को लेके गए हैं कि मैंने इस तरह का, that means आप एक चुंबक लेके गए हैं और वहां पे फील्ड में जा रहे हैं और उस चुंबक से जो जो चीज चिपक जाएगी, मतलब जो जो डाटा आपके काम का होगा वो ले आएंगे, और जो आप बोलेंगे ये तो मेरे थीम से जुड़ा नहीं है, it is not related to my issue और research question, why I require this data.
हमें, मुझे ही डाटा की जरूरत क्या है, मेरा तो थीम ये है। तो इसका मतलब आप क्या कर रहे हो, अपने आप को एक सीमा में आपने बांध लिया हुआ है। तो इसका मतलब आप उस घटना का अध्ययन बहुत नैरो वे से कर रहे हो, उसका वाइडर पर्सपेक्टिव नहीं ले रहे हो। यहां पे ये चीज आपको सोचने की जरूरत है कि जब भी क्वालिटेटिव रिसर्च की जाती है तो qualitative research has the component of subjectivity and the reflexivity. Subjective, subjectivity आएगी, हम उस तरह से उतना ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वांटिटेटिव की तरह नहीं हो सकते हैं। और जो क्वालिटेटिव रिसर्च के बारे में मैं आपको एक और चीज जो है वो आपके सामने रखना चाहूंगा कि क्वालिटेटिव रिसर्च जो होती है, गुणात्मक शोध जो होते हैं, उसमें सिंगल रियलिटी, जब हम उनमें, जब कोई भी क्वालिटेटिव रिसर्च हम करते हैं तो we are going to explore the multiple realities instead of single reality. ये क्वांटिटेटिव रिसर्च में है, जो संख्यात्मक शोध हैं या जो आपके आंकड़ों के ऊपर आधारित हैं, उनमें ये होता है कि आपकी you explore single reality, but in qualitative research we believe that there are multiple realities, कि समाज में, सोशल सेटअप में एक सच्चाई नहीं है, multiple realities exist at one time and we are going to explore those multiple realities. और उन मल्टीपल रियलिटीज का मतलब ये है कि किसी घटना के बारे में मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स हो सकते हैं, अलग-अलग विचार हो सकते हैं, अलग-अलग उसके बारे में धारणाएं होंगी, अलग-अलग चीजें उसके बारे में निकल के आएंगी, अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस होंगी, अलग-अलग व्याख्याएं होंगी किसी घटना के बारे में। एक पानी का गिलास है, आधा आधा भरा हुआ है, तो वो किसी के लिए आधा भरा है, किसी के लिए वो आधा खाली है। These are two perspectives. तो समाज में जो घटनाएं होती हैं, जो सामाजिक परिस्थितियां हैं या सामाजिक घटनाएं होती हैं, वो भी अपने आप में इसी तरह की हैं, जो स्टैटिक नहीं है। They are always dynamic, गतिमान है, बदलती रहती हैं। अभी मेरा व्यवहार कुछ और तरह का है, हो सकता है आधे घंटे के बाद मेरा व्यवहार कुछ और तरह का हो जाए। तो human behaviour can never be static. और सोसाइटी में क्या है, it is only the human behaviour, it is the human interaction. जो हम लोग आपस में इंटरेक्ट करते हैं वो है सोसाइटी में, उसका अध्ययन है क्वालिटेटिव। उसका जब अध्ययन किया जाएगा तो वो क्वालिटेटिव स्टडी है, गुणात्मक शोध है। और जब गुणात्मक शोध है वहां पे, तो वहां पे कंटेक्सचुअलाइजेशन किस संदर्भ में हो रही है, क्या परिस्थितियां हैं, उनका हमें जो है वो ध्यान में रखना पड़ेगा। तो हम पहले सोच के ना जाएं कि ये घटना का अध्ययन करना है और बस उस चुंबक को लेके जाएं और इस घटना से संबंधित या इस रिसर्च क्वेश्चन से संबंधित जो डाटा मिल रहा है वो ही लेंगे। उसके अलावा अगर आपको कोई जानकारी मिल रही है, वो जो अलावा जानकारी मिल रही है वो एक्चुअल मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स हैं, वो अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस देंगी आपको उस घटना के बारे में। तो आपको उस डाटा को लेना पड़ेगा, वो रेलेवेंट, उसको don't consider that data as irrelevant data कि वो उपयोगी नहीं है, वो उपयोगी है, आप उस डाटा को लेके आइए। तो इसकी जब हम इश्यू वाइज या थीम वाइज जब हम डाटा का विश्लेषण करते हैं तो ये दिक्कत जो है वो उसमें आती है कि हम कई बार संदर्भ से बाहर चले जाते हैं या पहले ही अपना मन बनाया होता है, अपना दिमाग ये बनाया होता है कि हम हमें यही डाटा चाहिए है, इसके अलावा नहीं। फिर एक और तरीका जो है कि हम किस तरह से डाटा को एनालाइज कर सकते हैं, हम इसको इंस्ट्रूमेंट वाइज, इंस्ट्रूमेंट का मीनिंग यहां पे मेरा बोलने का मतलब है कि आप क्वेश्चनेयर से डाटा लिया है, प्रश्नावली से, तो उस डाटा को एक अलग सेक्शन में, अलग अनुभाग में आप ऑर्गेनाइज करेंगे, ठीक है। आपने इंटरव्यू बेस्ड डाटा है, उसका जो पार्ट होगा उसको अलग से आप ऑर्गेनाइज करके रखेंगे। डॉक्यूमेंट अगर आपने कोई एनालाइज किए हैं, उनका विश्लेषण किया, तो डॉक्यूमेंट से आपको डाटा मिल रहा है कोई, तो उसको अलग से। That means आप डाटा को जो ऑर्गेनाइज कर रहे हो वहां पे अलग अलग सोर्सेज से, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट से जो आपके पास डाटा आ रहा है, और फिर आपने प्रश्नावली से डाटा आया, आपने उसको अलग से ऑर्गेनाइज कर दिया, आपने इंटरव्यू से डाटा आया, आपने उसको अलग से ऑर्गेनाइज कर दिया, डॉक्यूमेंट से डाटा आया, आपने उसको अलग से ऑर्गेनाइज कर दिया, आपने कुछ डाटा अपनी ऑब्जर्वेशन के आधार के ऊपर लिया, आपने अवलोकन करके कुछ डाटा जो है वो वहां पे कलेक्ट किया है, आपने उसको अलग से ऑर्गेनाइज कर दिया। बट यहां यह समझने वाली जरूरत है कि अगर आप इंस्ट्रूमेंट वाइज इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हो तो आपने इसको इकट्ठा भी करना है, आपने इसको ट्रायंगुलेट करना है कि क्वेश्चनियर बेस्ड डाटा जो है, जो प्रश्नावली से आ रहा है, उसमें से ये थीम्स निकल के आ रहे हैं, ये चीज एमर्ज होके बाहर आ रही है, ये मुख्य बातें निकल के बाहर आ रही हैं, इंटरव्यू से ये मुख्य बातें हैं, और उन दोनों को इंटर रिलेट करने की या उन दोनों को कंट्राडिक्ट करने की जो है वो कोशिश करनी है। तो ये चीज जो है वो इस तरह से जाती है। फिर एक और तरीका जो हमारे पास आता है कि हम डाटा को किस तरह से एनालाइज कर सकते हैं, वो हम एक सीक्वेंस में या सीरीज में, जैसे हम बोल सकते हैं कि नैरेटिव्स की फॉर्म में छोटी छोटी कहानियां किसी ने बताई होंगी, आप कहीं पे किसी सोश, कोई मान लीजिए एथनोग्राफिक स्टडी है, आप सोसाइटी में गए, वहाँ पे आपको किसी घटना के बारे में कुछ और चीज़ें जो है वो आपको बताई गई होंगी वहाँ पे, ठीक है। तो वो छोटे छोटे नैरेटिव्स होते हैं। नैरेटिव्स मींस शॉर्ट स्टोरीज, किसी घटना के बारे में छोटी छोटी वो, तो उनको आप नैरेटिव्स की फॉर्म में भी बता सकते हैं। तो ये अलग अलग तरीके आपको बताए, आप इश्यू वाइज कर लीजिए, आप ग्रुप वाइज रिस्पोंडेंट कैसे हैं आप वैसे कर लीजिए, बट हम अकेली कोई भी तरीका जो है ऑर्गेनाइज करने का, क्वालिटेटिव डेटा को ऑर्गेनाइज करने का, इनमें से अकेला तरीका अपने आप में कोई भी इफेक्टिव नहीं है। You have to go for the combination of these methods. आपको इन मेथड्स का जो है वो कॉम्बिनेशन के ऊपर जो है वो जाना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको आपको डाटा ट्रायंगुलेशन के ऊपर भी जो है वो जाना पड़ेगा, आपको डाटा ट्रायंगुलेट करना पड़ेगा, मतलब एक दूसरे के साथ उसका आपस में, जैसे कि टीचर्स से जो डाटा आया है वो आ, स्कूल हेड से डाटा उसको इंटरमिक्स करिए, टीचर्स क्या बोलते हैं, स्कूल हेड या दूसरे रिस्पोंडेंट का ग्रुप क्या बोलता है, इश्यू क्या निकल के आ रहा है। देखिए क्वालिटेटिव रिसर्च में ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि हु इज द रिस्पोंडेंट, आपने डाटा किससे लिया ये महत्वपूर्ण नहीं है, आपने डाटा कितनों से लिया ये महत्वपूर्ण नहीं है, आपने डाटा किस इश्यू के ऊपर लिया, किस थीम के ऊपर लिया, किस रिसर्च प्रॉब्लम के ऊपर आपने जो है वो डाटा लिया, वो research problem is important and your main target is to explore that research problem in depth. आपको गहराई से उस शोध की समस्या का अध्ययन करना है, और चाहे वो डाटा एक ने दिया, चाहे दूसरे किसी ग्रुप ने दिया, टीचर्स ने दिया, कम्युनिटी मेंबर्स ने दिया, पंचायत के प्रधान ने दिया या पॉलिटिकल लीडर्स ने दिया, वो उस घटना के बारे में या उस इश्यू के बारे में या उस रिसर्च प्रॉब्लम के बारे में वो क्या बोलते हैं, क्या उनकी समझ है, कैसे वो उसका अर्थ निकालते हैं या उसके बारे में उनकी क्या राय है, विचार हैं, वो राय और विचार के आधार के ऊपर आपने समस्या को सामने रखना है कि ये समस्या है, इस घटना के घटने के पीछे कारण ये है, कॉज ये है, और इस घटना की वजह से ये प्रभाव पड़ रहा है। ये आपका काम है वहां पे, ना कि ये कि जी ये प्रधान ने बोला या उसने बोला। This is not much important. The major vital thing, the most important thing in qualitative research, in qualitative data analysis is what is actually the research problem, how the that particular phenomenon which you are studying, उस घटना जिसका आप अध्ययन कर रहे हैं वो कैसे घट रही है, उसकी उस घटना के घटने के पीछे कारण क्या है, संभावित कारण क्या है, मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स आएंगे वहां पे।
ये जरूरी नहीं है कि वो जो कारण आप बताएंगे वो अपने आप में बिल्कुल सही कारण होंगे, वो संभावित कारण होंगे जो आपके पास विचार लोगों के आए होंगे, उसके आधार के ऊपर उनका विश्लेषण करके आप संभावित कारण रखेंगे कि these may be the possible causes for occurrence of this particular event, और इसका प्रभाव ये पड़ रहा है, बुरा प्रभाव पड़ रहा है या अच्छा प्रभाव पड़ रहा है, ये सारी की सारी चीजें जो है वो यहां पे आएंगी। तो आप डाटा को इस तरह से ऑर्गेनाइज करेंगे। अब फिर उसके बाद जब डाटा ऑर्गेनाइज हो जाता है तो उसके बाद DataAnalysis की बात आती है, विश्लेषण की बात आती है। तो कि किस तरह से क्वालिटेटिव डाटा को जो है वो उसका विश्लेषण किया जाए, उसका अर्थ कैसे निकाला जाए। तो देखिए, जब भी हमारे पास गुणात्मक जो आंकड़े आते हैं जिसको हमने ऑर्गेनाइज कर लिया, जो अभी हमने चर्चा की, जब ये हमारे पास आ गया तो उसके बाद हम लोग जो है उसका विश्लेषण करने के ऊपर बढ़ते हैं। और विश्लेषण के जो हैं वो अलग-अलग तरीके हैं। देखिए, इस विश्लेषण में मैं चार स्टेप्स की आपके साथ बात करूंगा कि विश्लेषण कैसे किया जाता है। लिंकन ने और कुबा ने जो है ये स्टेप्स दिए थे, और कभी भी जो क्वालिटेटिव डाटा है उसके लिए पहला स्टेप आता है, जो पहली फेज आती है वो ओपन कोडिंग की है। First phase is open coding, second phase is audit trail, third is axial coding, और फोर्थ जो है summarising the findings into the into a form of story, कि जो आपकी फाइंडिंग्स आ रही हैं उसको एक कहानी के रूप में आप व्यक्त करते हो, वो चौथा स्टेप जो है वो इसमें आता है। तो सबसे पहले जो बात करते हैं ओपन कोडिंग की। देखिए, हमारे पास हमने शुरू में बात की कि जो क्वालिटेटिव डाटा होगा ये शब्दों के रूप में होगा, ये विचारों के रूप में होगा, ठीक है, या आपकी ऑब्जर्वेशन हो सकती है, ठीक है। ओपन एंडेड क्वेश्चन से जो डाटा आएगा वो भी क्वालिटेटिव होगा। अब ये जो डाटा है बहुत अनसिस्टमेटिक सा, हौच पौच सा होगा, ठीक है। तो इसको एनालाइज करने के लिए पहले आप इस डाटा की कोडिंग करेंगे, कोड देंगे। अब कोडिंग क्या है? कोडिंग वो प्रक्रिया है जिसमें जो रिस्पोंडेंट्स के विचार आए होते हैं उन विचारों को, क्योंकि वो विचार जो हैं वो लंबे होंगे, बड़े होंगे, अगर आप सारे विचारों को नोट करने लगेंगे ऑर्गेनाइज करती बार तो आपके लिए बहुत मुश्किल होगी, आपकी इतनी डाटा शीट्स बन जाएंगी कि आपको उनको संभालना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए वहां पे क्या किया जाता है, कोडिंग की जाती है।
जैसे मान लो आपने किसी से ये ओपन एंडेड क्वेश्चन ये पूछा था किसी टीचर से कि आप क्लास में किन तरह की एक्टिविटीज़ जो हैं, what type of activities actually you emphasize upon, आप किस तरह की एक्टिविटीज़, किस तरह की गतिविधियों के ऊपर क्लासरूम में बल देते हैं पढ़ाती बार। और टीचर ने वहां पे ये क्वेश्चन था और टीचर ने उस प्रश्नावली में उसका उत्तर लिखा कि मैं पढ़ाती बार जो है वो ये देखता हूं कि बच्चों के अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी डेवलप हो, तो उसके लिए मैं उस तरह की गतिविधियां करवाता हूं। मैं बच्चों को इस तरह की गतिविधियां करवाता हूं जिससे बच्चों में जो है वो डिसीजन मेकिंग की एबिलिटी, मतलब जो हायर ऑर्डर एबिलिटीज़ हैं वो डेवलप हों। ये इस तरह के आंसर टीचर के आए हैं। अब आप सारे के, अब एक टीचर से तो आपने डाटा लिया नहीं होगा, आपने हो सकता है सौ टीचर से डाटा लिया हो, आपके पास सौ टीचर्स ने अलग अलग चीजें बोली होंगी, कुछ बातें उनकी सिमिलर होंगी, कुछ बातें हो सकता है सेम भी हों और कुछ बातें उनकी डिफरेंट भी होंगी, एक दूसरे से बिल्कुल अलग होंगी। अब आप क्या करेंगे, आपने वो जो उसने बोला कि मैं प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी को विकसित करूं, करने के लिए गतिविधियां, तो आप वहां पे उसका कोड दे सकते हैं कि पी आर ओ बी प्रॉब, मतलब आपने P R O B S O L V, तो आपने चार, ये जो एक शब्द बना P R O B S O L V problem solving, ठीक है, ये कोड दे दिया आपने उस विचार को। अब इस तरह का जो भी विचार उन सौ टीचर्स ने औरों ने भी दिया होगा, आप उसमें ऐड करते जाएंगे कि ऐसा कितने टीचर्स बोल रहे हैं। तो दिस इज कोडिंग, मतलब जो बड़े आपके पास जो विचार होते हैं, जो जनरली लेंथी होते हैं, लंबे होते हैं, उनको आप क्या करते हैं, उनको कोड देना शुरू करते हैं। ठीक है, आप उनको कोडिंग करेंगे। और ये जो कोडिंग होती है ये इनिशियल कोडिंग होती है। जब आपके पास आप प्रश्नावली भरवा के लाएंगे या आप इंटरव्यू का ट्रांसक्रिप्ट आप लेके आएंगे, तो आपके पास ये शुरू में जो है वो डाटा को आपने कोडिंग जो करनी है बहुत इनिशियल कोडिंग होती है। और डोंट वरी, इसके बारे में आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है कि ये कोडिंग आपसे गलत हो जाए। इनिशियल कोडिंग है, ये गलत भी हो सकती है। ये जो आप कोड दे रहे हैं ये चेंज भी आगे आप कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कोडिंग करती बार मतलब हम क्या ध्यान रखते हैं, ओपन कोडिंग की जो प्रोसेस है, ओपन कोडिंग मतलब खुले मन से आप कोडिंग, जो जो विचार आए होंगे उन विचारों को आप कोड देते जाएंगे और जो एक ही तरह के सिमिलर विचार होंगे उनको एक कैटेगरी में, एक ग्रुप में, एक समूह में रखते जाएंगे। ठीक है, कि ये इसी तरह का विचार है, सिमिलर है, इसी तरह से मिलता जुलता विचार जो है आया है तो इसको इसी कोड में डाल दो, ठीक है, सिमिलर कोड इसको दे दो। तो ये ओपन कोडिंग है। और ये जो ओपन कोडिंग होती है ये बहुत इनिशियल प्रिलिमिनरी सी कोडिंग होती है, इसमें गलती भी हो सकती है, उससे घबराने की जरूरत नहीं है। और जब आपकी ओपन कोडिंग हो जाएगी तो आपका जो एक बहुत वो वॉल्यूमिनस डाटा होगा, जो आपके पास ढेर इकट्ठा होगा, वो ढेर जो है वो बहुत ज़्यादा कम होके सिकुड़ जाएगा वो।
आपको वो लगेगा कि नाउ दिस इज मैनेजेबल, अब आप इसका प्रबंधन कर सकते हैं, आप इसको मैनेज कर सकते हैं, आप इससे कुछ निष्कर्ष जो है इसके आधार के ऊपर निकाल सकते हैं। लेकिन जब आप उनके पूरे विचारों को जब लिखेंगे, जो ओपन एंडेड क्वेश्चंस के ऊपर आए होंगे या जो इंटरव्यू बेस्ड आए होंगे, अगर आप उसके पूरे को देखेंगे तो आपको ये लगेगा कि ये तो मैनेज हो ही नहीं सकता है, ये तो इतना डाटा है, कैसे इसमें से निष्कर्ष निकालेंगे। कुछ कोई कोई कुछ बोल रहा है, कोई कुछ बोल रहा है, कोई किसी चीज के बारे में कुछ विचार दे रहा है, कैसे करेंगे। तो जब आप कोडिंग कर देते हैं, कोडिंग कोड दे देते हैं डाटा को, जो उनके विचार आए होते हैं, तो वो डाटा मैनेजेबल हो जाता है, आप उसको मैनेज कर सकते हैं इजीली। आप उसके आधार के ऊपर फिर ये आपके मन में या रिसर्चर के मन में ये कॉन्फिडेंस आ जाता है कि yes, this data is manageable, now certain findings can be revealed from these type of data. ये चीज वहां पे आएगी। ओपन कोडिंग ये एक तरह से कि जो आपके पास विचार, उनको नाम देना है इनिशियल। अब ओपन कोडिंग हो गई, उसके बाद अगला स्टेप आता है ऑडिट ट्रायल। ऑडिट ट्रायल की जब हम बात करते हैं, ऑडिट ट्रायल कि इसमें हम क्या करेंगे कि जो ये आपने डाटा है इसको theme wise, speaker wise, theme wise या रिसर्च क्वेश्चन वाइज आप इसको बोल सकते हैं। रिसर्च क्वेश्चन जो आपके हैं उनके अनुसार और स्पीकर वाइज किसने वो बोला है, रिस्पोंडेंट वाइज, आप इसको अलग अलग करेंगे। अब आपने पहले जो विचार जो उनको कोडिंग की, वो कोडिंग जो हुई वो हुई आपके पूरा का पूरा जो डाटा था उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए कि इसको थोड़ा कम कर दिया जाए, तो कोडिंग से वो कम हो गया, मैनेजेबल हो गया। अब आप उसका ऑडिट ट्रायल करेंगे, जैसे ऑडिट होता है, छंटनी करेंगे आप उसकी, स्क्रीनिंग करेंगे, ठीक है, और उसको अलग अलग करने की कोशिश करेंगे कि ये जो आ, कोड हमने दिए हैं, ये डाटा जो है वो इन रिस्पोंडेंट से आया है, इन स्पीकर्स ने बोला है, ये डाटा जो है वो टीचर्स ने बोला है, ये कम्युनिटी मेंबर्स ने बोला है, ठीक है, ये डाटा जो है वो इस रिसर्च क्वेश्चन से रिलेटेड है, ये डाटा इस रिसर्च क्वेश्चन से रिलेटेड है, ये डाटा उस रिसर्च क्वेश्चन से रिलेटेड है। तो आप रिसर्च क्वेश्चन वाइज और स्पीकर वाइज जो है आप उसको अलग अलग कर देते हो, और फिर जब ये अलग हो जाता है तो इसमें से अगर आपको कुछ लगता है कि ये डाटा जो है it is not having any worth और it is not relevant to your study, तो आप उस डाटा को वहां से अब वीड आउट भी कर सकते हो, आप उसको बाहर भी कर सकते हो। बट जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि क्वालिटेटिव स्टडीज में ये जो डाटा होता है, डोंट वीड आउट, पहले आप उस जो भी डाटा आप बाहर करने जा रहे हो उसका एक बार ढंग से आप विश्लेषण कर लो कि क्या in reality this data is having no worth और इट इज इररेलेवेंट, ये आप पहले एनालाइज कर लो।
ये आप पहले विश्लेषण कर लो, सोच लो, फिर उसको वीड आउट करो, फिर उसको जो है वो बाहर भेजो। ठीक है, अब मान लीजिए होता क्या है कि आपने उसको स्पीकर वाइज और आपने थीम वाइज या रिसर्च क्वेश्चन वाइज आपने उसको अरेंज कर लिया और आपको कुछ डाटा लगा जो वीड करना है, वो वीड भी कर दिया, लेकिन कुछ डाटा लगा कि जो कहीं आपके पास नहीं आ रहा है लेकिन आपके पास डाटा बच रहा है, जो आपको लग रहा है कि इर्रेलेवेंट भी नहीं है लेकिन इसको कहां डाला जाए, इसको इन ये यहां से भी नहीं आया है, ये यहां से भी नहीं आया है, ये ऑब्जर्वेशन बेस्ड डाटा है। तो देखिए क्वालिटेटिव स्टडीज में ये डाटा आपके पास होगा और होना भी चाहिए, बिकॉज क्वालिटेटिव रिसर्च एक ऐसी रिसर्च है जिसमें आपके पास ये जो डेविएंट टाइप ऑफ डाटा है जो औरों से अलग है, which is on extreme sides, ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए जब हम एसपीएसएस क्वांटिटेटिव डाटा के ऊपर लगाते हैं, हम टी टेस्ट लगाते हैं या एनोवा लगाते हैं, ठीक है, तो उससे पहले ये बोला जाता है कि जी आउटलायर्स को बाहर किया जाए, जो extreme outliers are the extreme cases. Extreme cases means either they are falling at the top end of the data or they are falling at the bottom end of the data. उनको आउटलायर्स बोला जाता है, they are extreme cases. उनको वीड आउट कर दिया जाता है, बाहर कर दिया जाता है और फिर डाटा को एनालाइज किया जाता है। दैट मींस एसपीएसएस में या क्वांटिटेटिव डाटा को एनालाइज करती बार हमारा जो एम्फेसिस या स्ट्रेस रहता है वो इसके ऊपर कि जो सिमिलर काइंड का डाटा है which is new, which is following actually the normal probability curve, NPC को जो फॉलो कर रहा है उस डाटा को जो है यूज किया जाए। ये क्वालिटेटिव रिसर्च में नहीं है। क्वालिटेटिव रिसर्च में अगर आपके पास एक्सट्रीम केसेस हैं, अगर आपके पास डेविएंट केसेस हैं, they can be an important source of information regarding the research issue in hand. जिस शोध समस्या का आप अध्ययन करने जा रहे हैं उसके बारे में वो जो एक्सट्रीम केसेस है ना, जो बिल्कुल भीड़ से अलग बोल रहे हैं, आपने सौ लोगों का डाटा लिया किसी सामाजिक समस्या के ऊपर, लेकिन उसमें दो तीन लोग ऐसे हैं जो उनके अलावा कुछ अलग ही चीज, अलग ही विचार दे रहे हैं, बिल्कुल नया विचार है, अलग सी चीज, अलग सा कोई नैरेटिव वहां पे आपके सामने रख दिया है उसके बारे में, तो हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते। वो एक्सट्रीम केस है, डेविएंट केस है, but actually that is related in some way or the other to the research problem in hand. वो किसी ना कि वहां पे जुड़ा है वो, और उन डेविएंट केसेस को, उन एक्सट्रीम केसेस को we have to take them into consideration. हमें उनको कंसिडरेशन में लेना पड़ेगा, उनको एनालिसिस में कहीं ना कहीं उनको मेंशन जो है वो करना पड़ेगा। और यही चीज जो है वो ऑडिट ट्रायल में आती है कि आप ऑडिट ट्रायल में रिसर्च क्वेश्चन वाइज या जो आपका रिसर्च इशू है, रिसर्च इशू वाइज आप डाटा को अलग कर देते हो, स्क्रीनिंग करते हो। स्पीकर वाइज किसने बोला है कि ये टीचर्स ने बोला है, ये ये थीम्स हैं, ये ये कोडिंग हमने उसकी की है, ये कम्युनिटी मेंबर्स ने बोला है, वो ऑडिट ट्रायल है। प्लस जो एक्सट्रीम आपके पास डाटा आ रहा है, डेविएंट केसेस का जो डाटा आ रहा है, उनको ऐसे केसेस को हम कोट्स में लेते हैं कि ये इस पर्टिकुलर व्यक्ति ने इस तरह का। और ये एक क्वालिटेटिव रिसर्च के एनालिसिस में एक खासियत आती है कि अगर कोई पर्टिकुलर व्यक्ति, कोई पर्टिकुलर रिस्पोंडेंट कुछ विशेष तरह का नैरेटिव आपके सामने रख रहा है, किसी घटना के बारे में आपके सामने कोई नई बात सामने रख रहा है, तो आप उसको कोट्स में लेके जो है वहां अपनी रिसर्च रिपोर्ट में अपने एनालिसिस और इंटरप्रिटेशन वाले पार्ट में वहां पे आप मेंशन करेंगे। उससे आपकी, बिकॉज क्वालिटेटिव रिसर्च की जब आप विशेषताएं पढ़ेंगे, कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ेंगे, तो ये बोला जाता है qualitative research is thick in description. Thick मतलब बहुत गाढ़ी, उसकी जो व्याख्या है बहुत गाढ़ी होती है। क्वांटिटेटिव रिसर्च की आपने देखी होगी कि हम बोलते हैं कि this is the mean value of this, this is the, ये इसका औसत है, टी वैल्यू इतनी आ गई है, मीन डिफरेंस सिग्निफिकेंट है नहीं है, और ये पिछली फाइंडिंग से मैच करती है, पिछली फाइंडिंग से ये मैच नहीं करती है, आपका एनालिसिस खत्म हो जाता है। तो क्वांटिटेटिव रिसर्च में उतनी ज्यादा थिक डिस्क्रिप्शन नहीं आती है। रीजन, उसका कारण है कि वहां पे हम एक ही चीज, सिंगल रियलिटी को एक्सप्लोर करते हैं। वहां हम ये मान के चलते हैं कि ऑब्जेक्टिविटी इज सुप्रीम, वस्तुनिष्ठता जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है और रियलिटी सिंगल है। जबकि जो क्वालिटेटिव स्टडीज होती हैं, जब हम क्वालिटेटिव डेटा को एनालाइज करते हैं, उसका विश्लेषण करते हैं, तो उसमें क्या है वहां पे कि आपकी जो रियलिटी है that is not single, the subjectivity is permissible in qualitative research, the reflexivity is there, the reflections of the researcher can be there in the interpretation of qualitative data. जब हम क्वालिटेटिव डेटा को एनालाइज करेंगे तो उसमें जो रिसर्चर की रिफ्लेक्शंस हैं वो वहां पे उसको परमिशन है एक तरह से कि वो अपने जो है उसका एक्सपोजर, अपना उसका एक्सपीरियंस, अपना उसका जजमेंट जो है उसको इंक्लूड करते हुए उस घटना के बारे में उसकी अपनी रिफ्लेक्शंस क्या हैं, he or she can induce those, include those reflections in that. ये परमिशन है, जबकि ये क्वांटिटेटिव स्टडीज में नहीं होती है जब हम क्वांटिटेटिव डेटा को एनालाइज करते हैं तो। तो यहां पे कि जो क्वालिटेटिव स्टडीज हैं ये बहुत थिक डिस्क्रिप्शंस वाली होती हैं। These include the reflections of the researcher, but reflection doesn't mean the fabrication of the reality, the fabrication of, uh, of the truth.
That means no manipulation of the truth, no manipulation of the reality is permissible. That means आपके पास क्वालिटेटिव स्टडी में रिसर्चर डाटा लेके आता है, अलग-अलग आपके पास रिस्पोंडेंट्स के अलग-अलग व्यूज आएंगे, मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स आएंगे, अलग-अलग अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस आएंगी। अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस को आपने वहां पे रखना है कि this may be an alternative explanation, this is also the perspective of the respondents and this can be due to this, may be possible due to this. Means आप संभावित कारणों की वहां पे बात जो है वो करेंगे और वो संभावित कारण जो है वो आप अपनी जजमेंट के आधार के ऊपर, आप अपनी ऑब्जर्वेशन के आधार के ऊपर, आप अपने एक्सपीरियंस के आधार के ऊपर और जो आपने डाटा को एनालाइज करके या लोगों से आपकी जो इनफॉर्मल बात हुई होगी, जिन लोगों से आपने डाटा लिया होगा, उसके आधार के ऊपर आप उस घटना की व्याख्या देने की कोशिश करेंगे, उसके संभावित कारणों को आप सामने रखने की कोशिश करेंगे और उसके क्या प्रभाव पड़ रहे हैं या पड़ सकते हैं, ठीक है, वो उनकी व्याख्या करेंगे और वो प्रभावों को उनको और ज्यादा प्रमोट करना है भविष्य के लिए या उन प्रभावों को जो है वो दूर करना है अगर वो नकारात्मक प्रभाव है तो, तो उसके लिए क्या किया जा सकता है, ये आप वहां पे रखेंगे। सो ये क्वालिटेटिव स्टडीज में ये सारी चीजें जो है, multiple perspectives and alternative explanations are the actually heart of these type of research. तो इस डेटा को एनालाइज करती बार हमेशा ये ध्यान में रखिए, ठीक है। तो थिक डिस्क्रिप्शन होती है, बहुत गाढ़ी सी व्याख्या होती है, हर एक विचार को दूसरे के साथ जोड़ना कैसे है, दूसरे को तीसरे के साथ। एक रिस्पोंडेंट ने ये बोला, टीचर्स ने ये बोला, कम्युनिटी ये बोल रही है, how these are related, एक दूसरे से वो जुड़े कैसे हैं, या एक दूसरे के वो विरोधाभासी हैं तो विरोधाभास में कैसे हैं विरोधाभास में, या एक दूसरे को फॉलो कर रहा है कि इसकी वजह से वो हो रहा है और उसकी वजह से आगे कुछ हो रहा है, तो ये चेन कैसे बन रही है, ये आपको वहां पे DataAnalysis जब आप करेंगे तो ये आपको वहां पे उसकी पूरी व्याख्या, वो जो पूरी चेन है वो आपको वहां पे मेंशन करनी पड़ेगी। तो ये क्वालिटेटिव, this is, और ये ऑडिट ट्रायल जो है, दूसरा स्टेप जो है, that is actually the screening respondent wise और speaker wise and this research issue wise. और उसमें आप क्या करते हो साथ में कि जो वीड आउट करना है आप वीड आउट करिए, जो आपको एक्सट्रीम केसेस हैं उनको आप रखिए, वो आपको हेल्प करेंगे वहां पे, don't consider them कि वो इररिलेवेंट है। फिर तीसरी चीज जो आती है एक्सियल कोडिंग की। पहले ओपन कोडिंग हो गई, प्रिलिमिनरी सी कोडिंग आपने डाटा को कोड दिए, कोड मैंने आपको बता दिया कि कोड क्या है, एक तरह से बड़े विचारों को छोटा नाम देना ताकि आपका डाटा मैनेजेबल हो जाए। ऑडिट ट्रायल में क्या हुआ, आपने स्क्रीनिंग कर दी, जो डाटा आपके काम का है उसको रख लिया और स्पीकर वाइज और रिसर्च इश्यू वाइज आपने अरेंज कर लिया। एक्सट्रीम केसेस वाला जो डाटा है उसको हम कोट्स में लाएंगे, उनको अलग, उन नैरेटिव्स को, उन छोटे छोटे एनेक्डोट्स को या उन विचारों को जो स्पेसिफिक हैं, अलग हैं, भीड़ से हटके, उनको आपने अलग रख लिया। Now the third process comes axial coding. Axial coding की जब हम बात करते हैं तो आप लोगों ने एक वर्ड सुना होगा क्वालिटेटिव स्टडीज में, that is triangulation of data. Triangulation of data का मतलब ये आता है कि जब हम लोग ये जो डाटा है आपके पास क्वालिटेटिव डाटा, ये अलग अलग सोर्सेज से आया होगा आपके पास या अलग अलग इंस्ट्रूमेंट से आया होगा, रिसर्च टूल्स अलग होंगे। हो सकता है कोई डाटा आपके पास प्रश्नावली के आधार के ऊपर आया हो, कोई डाटा आपके पास जो है वो इंटरव्यू से आया हो, कोई डाटा आपके पास अवलोकन के आधार के ऊपर हो, कोई डाटा फील्ड नोट्स के आधार के ऊपर हो, ठीक है। और दूसरा, कुछ डाटा आपके पास हो सकता है सोसाइटी के जो मेंबर्स हैं, कम्युनिटी मेंबर्स, उनसे आया हो, कुछ डाटा जो है आपके पास बच्चों से आया हो, कुछ डाटा आपने पंचायत के प्रधान या जो वार्ड के पंच होते हैं वहां से लिया हो, कुछ डाटा आपके पास महिलाओं से आया हो, अलग अलग रिस्पोंडेंट्स हो सकते हैं, ठीक है। अब उसमें जो आपने डाटा उनको अलग अलग कर चुके हैं ऑडिट ट्रायल में, अब उस डाटा को ट्रायंगुलेट करना है एक दूसरे के साथ, उसको कि जो एक तरीके से डाटा आया है, क्या वो दूसरे तरीके से जो डाटा आया है वो एक सिमिलर है, सपोर्ट कर रहा है एक दूसरे को कि नहीं कर रहा है, वो कहीं एक दूसरे का विरोधाभासी तो नहीं है कि हमने एक डाटा लिया इंटरव्यू से, बच्चों का मान लो इंटरव्यू लिया, बच्चों से आपने पूछा या फोकस ग्रुप डिस्कशंस करवाई, उससे डाटा आया, और एक आपने बच्चों को ऑब्जर्व किया है, नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन, बच्चों को नहीं पता था कि आप उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं या उन लोगों को पता नहीं था कि आप उनको ऑब्जर्व कर रहे हैं, लेकिन आपने उनका अवलोकन किया, उस अवलोकन के आधार के ऊपर आपने कुछ डाटा जो है वो इकट्ठा किया। अब जो अवलोकन के आधार के ऊपर आपके पास डाटा आया और जो आपने डिस्कशन के थ्रू या बातचीत के थ्रू जो डाटा लिया, उस डाटा को मिक्स करना पड़ेगा, उसको एक दूसरे के साथ इंटर रिलेट करना पड़ेगा कि क्या वो एक दूसरे को सपोर्ट कर रहा है डाटा, या आपकी ऑब्जर्वेशन कुछ और बोल रही है, आपकी ऑब्जर्वेशन से कुछ और निष्कर्ष निकल के आ रहा है उन बच्चों या उन लोगों के बारे में, और जो उन्होंने इंटरव्यू में या डिस्कशन में बोला था वो कुछ और निष्कर्ष निकल रहा है उससे। तो आप फिर कैसे उसको कंक्लूड करेंगे? तो वहां पे फिर वही बात आएगी कि आपको अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस के ऊपर भी जाना पड़ेगा और एक थिक सी डिस्क्रिप्शन उस घटना की जो है वो देनी पड़ेगी। और ये देखिए, ये रिसर्च में होता है कि आप एक तरह से डाटा लाएंगे, वो कुछ और इंफॉर्मेशन देगा, आप दूसरी तरह से डाटा लेंगे अवलोकन के आधार पे, वो आपकी इंफॉर्मेशन कुछ और तरह की आएगी। ये कारण है कि रिसर्चर के सामने sometimes respondents they change their behaviour, वो अपना व्यवहार चेंज कर लेते हैं, वो दिखाने के लिए आपको कुछ और करना शुरू कर देंगे, लेकिन जब उनको ये पता नहीं होगा कि कोई उनको ऑब्जर्व कर रहा है या उनके बारे में कोई डाटा या जानकारी इकट्ठी कर रहा है, तो उनका व्यवहार बहुत नेचुरल होगा, बहुत प्राकृतिक सा व्यवहार उनके पास जो है वो आएगा वहां पे। ठीक है, तो वो अब ये जो चीज है कि ये जो उनका ओवर्ट बिहेवियर, ओवर्ट बिहेवियर जो बाहरी व्यवहार आपने देखा या जो उन्होंने दिखाया आपको, आप कैसे पता लगाएंगे कि ये उनका सच्चा व्यवहार है, रियल बिहेवियर, ट्रू बिहेवियर है या ओवर्ट बिहेवियर है, दिखावे वाला है? तो इसके लिए आपको जो मल्टीपल सोर्सेज से डाटा आया होगा, अलग-अलग तरीकों से डाटा आया होगा, अलग-अलग लोगों से डाटा आया होगा, उस डाटा के आधार के ऊपर आपको उस घटना का जो है वो प्रकृति, उसका स्वरूप, उसके घटने का जो प्रक्रिया है उसको समझना पड़ेगा। आप उसमें ये ना घबराएं कि एक डाटा कुछ बोल रहा है, दूसरा कुछ बोल रहा है। Don't panic on that. आप सारी सोर्सेज से, सारे तरह के लोगों से जो आपके पास डाटा आया है, आप उस सारे डाटा को देखिए। डोंट ये कि वो टीचर ने बोला या वो वार्ड पंच ने बोला बच्चों के बारे में या वो हेडमास्टर्स ने बोला या टीचर्स ने, डोंट पैनिक ऑन दैट. आप ये देखिए, क्योंकि रिस्पोंडेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, वो घटना का विवरण क्या है, उसकी प्रकृति क्या है, उसका स्वरूप क्या है, उसकी प्रक्रिया क्या है, घटने की प्रक्रिया क्या है, वो महत्वपूर्ण है। तो वो कहां कहां से डाटा आया, उस सारे डाटा को आप मिक्स करने की कोशिश करिए, इंटरकनेक्ट करने की कोशिश करिए, कौन सी चीज किसको फॉलो कर रही है, कॉज क्या है, इफेक्ट क्या है, कारण क्या है, प्रभाव क्या है, इसको आप जानने की कोशिश करिए और उस आधार के ऊपर फिर व्याख्या जो है उस घटना की करिए। ठीक है, और उस घटना की जब आप व्याख्या करेंगे तो वो आपके जो है वो मल्टीपल पर्सपेक्टिव भी उसमें आएंगे, उसमें अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस भी होंगी, और अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस के बाद जो है साथ साथ में आप अगर कोई स्पेशल वहां पे नैरेटिव्स आए हैं तो उसके उसको आपको कोट्स में भी लेना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें उसमें होंगी। इस तरह से आप घटना की व्याख्या जो है वहां पे देंगे। तो ये जो हम बोल रहे हैं कि इंटरकनेक्ट करना है डाटा को, किसके किस घटना के घटने के पीछे कारण क्या है, उसका प्रभाव क्या पड़ रहा है, कौन सा डाटा या कौन सा विचार किसको फॉलो कर रहा है, ये या एक ग्रुप रिस्पोंडेंट्स का क्या बोल रहा है और दूसरा क्या बोल रहा है उनका, this is all triangulation of data. ठीक है, फिर एक और चीज जो इसमें आती है कि आप एक मेथड से आपने डाटा लिया है और दूसरे मेथड से, रिसर्च मेथड से डाटा लिया है, तो वो उस डाटा को जब आप इंटरकनेक्ट करते हो, इंटर रिलेट करते हो, वो भी ट्रायंगुलर, वो उसको हम मेथड, मेथडिकल ट्रायंगुलेशन बोलते हैं। फिर रिसर्चर ट्रायंगुलेशन, मान लो मेरे पास कोई डाटा आया, मैं एक रिसर्चर हूं, मैंने उस डाटा का अर्थ निकाला कि इस डाटा में से ये निष्कर्ष निकल रहे हैं। अब उसमें देखिए सब्जेक्टिविटी होगी और वो परमिसिबल है जैसा कि मैंने पहले कहा, बट उसकी वैलिडिटी को इंश्योर करने के लिए और आपने सही ढंग से उसको इंटरप्रेट किया, उसका अर्थ सही तरीके से आपने निकाला कि नहीं निकाला, आप क्या करिए, आप जो दूसरा रिसर्चर आपके साथ है, आपके, आप उसको वो डाटा दे दीजिए कि ये डाटा है मेरे पास, ये मैंने ऐसे ऐसे कोडिंग की हुई है, आप इस डाटा को देखिए और इसमें से आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं, क्या आप इसका अर्थ निकालते हैं, आपको क्या लगता है इसमें, उसका विचार जानिए। अगर वो ये बोलता है कि हाँ आपने मेरा यहां पे निकाल जो अर्थ निकल रहा है इस डाटा से निष्कर्ष निकल रहा है, वो निष्कर्ष जो है वो ये है, और अगर आपके निष्कर्ष में और उस रिसर्चर के निष्कर्ष में समानता है तो आप समझिए आप एनालिसिस के, उस क्वालिटेटिव डाटा के एनालिसिस की सही डायरेक्शन में चले हुए हैं। इसी तरह से आप तीसरे रिसर्चर को भी वो दे सकते हैं, चौथे को दे सकते हैं, for having a cross check. Cross check के लिए आप वैसे कर सकते हैं क्रॉस वेरिफिकेशन। और ये जो होता है this is known as researcher triangulation, कि हम अलग अलग तरीके से अलग अलग रिसर्चर से डाटा को एनालाइज करवा के, उसको इंटरप्रेट करवा के फिर उसमें से निष्कर्ष को जो है, निष्कर्ष के ऊपर पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। आप चार रिसर्चर से उसको करवाइए और चार रिसर्चर से करवाने के बाद जो है आप उसमें समानता देखिए कि क्या निष्कर्षों में समानता निकल के आ रही है। अगर निष्कर्षों में समानता अगर आपके पास निकल के आ रही है, आप ये समझ जाइए कि आपका जो है वो DataAnalysis जो है क्वालिटेटिव डाटा का, वो सही दिशा में जो है वो आगे बढ़ रहा है। तो एक तो ये, और ये जो ट्रायंगुलेशन की हम बात कर रहे हैं, मैथडिकल ट्रायंगुलेशन है, रिसर्चर ट्रायंगुलेशन है, ठीक है, तो ये और भी हमारे पास ट्रायंगुलेशन जो है वो आती है। एनल, मतलब एक तरीके से आप डाटा को एनालाइज, मतलब जो आप क्वांटिटेटिव डाटा से एनालाइज, क्वांटिटेटिव वे है अगर आपके पास, आप उससे एनालाइज कर लीजिए और उसी डाटा को क्वालिटेटिवली भी एनालाइज करिए। दो आपके पास तरीके आ रहे हैं, उनसे क्या रिजल्ट निकल के आ रहे हैं, क्या निष्कर्ष निकल के आ रहे हैं, उसके आधार के ऊपर तो वो भी आपके पास ट्रायंगुलेशन है। तो ये जो है this is known as actually axial coding. Axial, axle, axial हम किसको बोलते हैं? आपने साइकिल देखी होगी, उसके टायर्स में स्पोक्स होती हैं जो एक दूसरे को ऐसे क्रॉस कर रही होती हैं।
ठीक है, तो वो जो क्रॉसिंग है, मतलब डाटा को क्रॉस करना, एक दूसरे से क्रिस क्रॉस करना कि ये टीचर्स का डाटा है, ये स्टूडेंट्स का डाटा है, दोनों में समानता कहां है, दोनों में भिन्नता कहां है, दोनों को एक दूसरे के साथ इंटर कनेक्ट करना, इंटर रिलेट करना, और उसमें से फिर मेन थीम्स क्या निकल के आ रहे हैं, मुख्य मुद्दे क्या उसमें से निकल के आ रहे हैं, वो चीज जो है वो आपने बाहर लेके आनी है। This is known as axial coding. और जब आप उसको एनालाइज, उसको एक दूसरे से क्रॉस करवा लेते हो, इंटर रिलेट करवा लेते हो, ट्रायंगुलेट जिसको हम बोलते हैं वो करवा लेते हो, तो आपके सामने जो है वो मेन एक उस पूरी घटना की जो है वो स्टोरी सामने आ जाती है। और वो चौथा स्टेप आता है QualitativedataAnalysis में, that is summarising the whole event event in the form of a story, कि जिस घटना को, जिस प्रॉब्लम को आप स्टडी कर रहे थे उसको एक स्टोरी के रूप में, स्टोरी किस तरह से कि ये समस्या थी, इसका अध्ययन ये ऐसे किया और ऐसे ऐसे ये घटना घटित हो रही थी, इसकी प्रकृति, इसका नेचर ऐसा था, इसका स्वरूप ऐसा था, ये घटना की प्रक्रिया ऐसे ऐसे आगे बढ़ रही थी और इसके घटने के पीछे जो संभावित कारण जो आए वो इस तरह के संभावित कारण थे और इसका घटना का ये प्रभाव पड़ रहा था, ये इसके सकारात्मक प्रभाव थे जिनको इस तरह से और ज्यादा अच्छा किया जा सकता है, ये इसके नकारात्मक प्रभाव हैं और इनको दूर करने के लिए ये ये स्टेप्स जो हैं वो उठाए जा सकते हैं। ये सारी चीजें जो है वो उसमें आएंगी और वो पूरी की पूरी एक कहानी की तरह, that means जो QualitativedataAnalysis का जो आप इंटरप्रेट करके जो अर्थ निकाल के सामने रखते हो वो एक कहानी की तरह होता है, एक कंटिन्यूटी उसमें होती है, एक सीक्वेंस में वो होता है सारा का सारा, और वो कहानी रीडर्स के सामने रखी जाती है। जो आगे पढ़ने वाले हैं वो उस कहानी को पढ़ेंगे कि हाँ ये घटना का अध्ययन हुआ है, ऐसे ऐसे ये घटना हो रही है जिसके कारण ये हैं और जिसके प्रभाव ये पड़ रहे हैं। ठीक है, तो अब QualitativedataAnalysis में ये तो चार स्टेप थे, open coding, audit trail, axial coding and summarising the whole event under investigation in the form of a story for the future readers. उसके लिए इसी को अगर चार स्टेप्स को आप देखें तो यही QualitativedataAnalysis में जो है वो हम और नाम देते हैं content analysis, logical analysis and inductive analysis. Content analysis, content analysis सबसे ज्यादा फेमस टर्म है क्वालिटेटिव एनालिसिस में। कंटेंट एनालिसिस ये जो है, चाहे आप विजुअल मीडिया को एनालाइज करना चाहते हैं, आप किसी टेक्स्ट को एनालाइज करना चाहते हैं, आप किसी इंटरव्यू बेस्ड को डाटा को एनालाइज करना चाहते हैं, आप किसी क्वेश्चनियर बेस्ड डाटा को एनालाइज करना चाहते हैं, आप किसी नैरेटिव्स को एनालाइज करना चाहते हैं, आप किसी डिस्कोर्स को एनालाइज करना चाहते हैं, आप एथनोग्राफिक रिसर्च कर रहे हैं, आप क्रिटिकल एथनोग्राफी कर रहे हैं, हर तरह की जो भी ये क्वालिटेटिव टाइप ऑफ स्टडीज हैं, इनमें कंटेंट एनालिसिस जो है वो बहुत फेमस टर्म है। कंटेंट एनालिसिस का मतलब है कि हमारे पास जो ये कंटेंट आता है, चाहे वो इंटरव्यू से है, चाहे वो किसी टेक्स्ट बुक से है, किसी डॉक्यूमेंट से है या हमारी ऑब्जर्वेशन से है, ये जो कंटेंट है उसका विश्लेषण करना, उसका अर्थ निकालने की कोशिश करना, उसको अंडरस्टैंड करना, उसका अर्थ निकालने की कोशिश करना, to find out the inherent meaning in that text. उस टेक्स्ट में, उस कंटेंट में छुपा हुआ अर्थ क्या है, उस अर्थ को बाहर निकालने की कोशिश करना। This is what we call, simple terms में हम इसको, और ये जो कंटेंट एनालिसिस है ये बहुत एक सिस्टमेटिक सी प्रोसेस है। हम इसमें क्या करते हैं कि जो हमारे पास कंटेंट होता है, चाहे वो किसी भी सोर्स से आया है, चाहे वो इंटरव्यू से आया, चाहे वो किसी डॉक्यूमेंट से आया, हम उसमें से मेन थीम्स निकालते हैं, मेन थीम्स या सब थीम्स निकालते हैं कि इसमें से मेन बात क्या निकल के आ रही है। जैसे होता है कॉम्प्रीहेंशन, आपने देखा होगा एक कॉम्प्रीहेंशन का क्वेश्चन कई बार आता है, आपको एक पैराग्राफ दिया होता है और उसमें कुछ क्वेश्चन दिए होते हैं, आप उन क्वेश्चंस का आंसर जो है पैराग्राफ से ढूंढते हैं। और उस कॉम्प्रीहेंशन में यह भी आता है कि इस पैराग्राफ को कोई टाइटल दीजिए, ठीक है, तो वो जो टाइटल देना है वो that means you are giving a theme to that particular paragraph. वही चीज कंटेंट एनालिसिस में है कि आपके पास वॉल्यूमिनस डाटा है, बहुत ज्यादा डाटा है, इंटरव्यू कंडक्ट किए हैं आपने, ठीक है, बहुत ज्यादा डाटा आपके पास आ चुका है। अब उस डाटा में से मेन थीम क्या निकल के आ रहे हैं, जिसको हम थीमेटिक एनालिसिस भी बोलते हैं कि ये मेन थीम है, ये ये मेन मेन बातें निकल के आ रही हैं, और उनकी फिर आप व्याख्या जो है वो वहां पे एक्सप्लेनेशन उसका मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स के साथ, अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस के साथ जो है उन थीम्स की आप व्याख्या करते हैं। और ये जो थीम्स की व्याख्या है यही आपका जो है हम बोलते हैं कि एक तरह से वो शॉर्ट स्टोरी के फॉर्म में आता है कि इस इस तरह से घटना जो है वो घट रही है। जब हम इंडक्टिव एनालिसिस की बात करते हैं तो इंडक्टिव एनालिसिस जो है वो QualitativEnalysis में वो क्या है, inductive means from specific to general. जब आप सोशल सेटअप से डाटा लेके आएंगे, समाज से कहीं से किसी घटना के बारे में लोगों से बातचीत करके आएंगे, इंटरव्यू लेके आएंगे, तो वो आपको छोटी-छोटी कहानियां सुनाएंगे, नैरेटिव्स देंगे, कोई बात कहीं की होगी, कोई बात कहीं की करेंगे, ठीक है। अब वो जो छोटी-छोटी बातें, छोटे-छोटे नैरेटिव्स होंगे, those are actually the specific part, those are the specific examples of uh, uh, specific examples uh, related to your research issue. अब उन आधार, वो जो उन्होंने छोटी-छोटी बातें की होंगी, उन बातों में से एक्चुअली आपने कोई नियम, नियम या कोई रूल या कोई थ्योरी जनरेट करनी है उन उदाहरणों से। वो जो उनकी कहानियां होंगी, छोटे-छोटे नैरेटिव्स, एनेक्डोट्स होंगे, वो कहानियां हैं, वो घटनाएं हैं जो उनके साथ घटी हैं, उसकी उस घटनाओं को आपके सामने रख दिया है। अब आप उन घटनाओं को तो नहीं रिपोर्ट में लिखेंगे, उन सारी घटनाओं का निचोड़ क्या निकल रहा है, मेन थीम क्या है, और उस मेन थीम को जो है वो आप अपनी रिसर्च रिपोर्ट में मेंशन करेंगे। तो उन घटनाओं से, वो घटनाएँ स्पेसिफिक हैं और उससे आप मेन थीम निकाल रहे हैं, तो that means specific to general चल रहे हैं आप। This is what we call as inductive analysis. ये इंडक्टिव एनालिसिस है कि आप मेन थीम्स वहाँ पे रखेंगे। और एक आता है लॉजिकल एनालिसिस, इसी में QualitativedataAnalysis में लॉजिकल एनालिसिस का मतलब है कि जिस भी घटना का आप वहाँ पे विवरण दे रहे हैं उसके पीछे संभावित कारण क्या हो सकते हैं, लॉजिक क्या है, क्यों ये घटना घटी, what are the possible causes, what are the possible explanations of happening of this event, कि ये जो घटना घट रही है, समाज में कोई घटना है या सांस्कृतिक घटना है, शैक्षिक घटना है, वो जो घटना घट रही है वो उस घटना के घटने के पीछे जो है वो क्या कारण हो सकते हैं, लॉजिक क्या हो सकता है, वो संभावित कारण होंगे, वो अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस होंगी, और उसका प्रभाव क्या पड़ रहा है, वो मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स भी होंगे वहाँ पे, अलग-अलग लोगों से आए होंगे, वो वहाँ पे आप जो है वो रखेंगे उन मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स को और उसके तर्क देंगे, और वो तर्क जो है वो या डेटाबेस होंगे या जैसा हमने पहले बोला आपका अपना अनुभव, आपकी अपनी जजमेंट, आपका अपना जो है रिफ्लेक्सिविटी, उसके ऊपर आपकी अपनी रिफ्लेक्शन रिसर्चर की, वो वहाँ पे आएँगी, और इसी को जो है वो सिंपल टर्म्स में हम बोलते हैं लॉजिकल एनालिसिस। तो इन तीन चीजों को भी अगर आप लोग देखें, content analysis, inductive analysis and logical analysis, ये तीनों चीजें मिलकर जो है वो वही उसी में समाई हुई हैं। That is open coding, audit trail, axial coding and summarising the whole event under consideration in the form of a story. तो इस तरह से हम जो है कि जब भी क्वालिटेटिव डेटा हमारे पास, चाहे वो विजुअल मीडिया से आए, चाहे वो टेक्स्ट डॉक्यूमेंट से आए, चाहे वो ऑब्जर्वेशन से आए, चाहे वो आपके पास इंटरव्यू से आए, चाहे वो आपके पास ओपन एंडेड क्वेश्चनियर से आए, चाहे वो आपका डाटा जो है वो नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन से आए, किसी भी तरीके से विजुअल मीडिया से आए, नैरेटिव्स के फॉर्म में आए, डिस्कोर्सेज के फॉर्म में आए, तो उस डाटा को एनालाइज करने का, उस डाटा को विश्लेषण करने का जो तरीका ये है, जो प्रोसेस हम फॉलो करते हैं। और इसमें हमें ये ध्यान में रखना है, we should ensure the validity and reliability of the findings of the qualitative research. और उसके लिए जो रियलिटी है उसके साथ छेड़छाड़ ना हो, आप उसके मल्टीपल पर्सपेक्टिव सामने रखिए, अलग-अलग एक्सप्लेनेशन सामने रखिए। और एक ये बात आप लोगों ने और ध्यान में रखनी है कि क्वालिटेटिव स्टडीज में हम जनरलाइजेशन के ऊपर नहीं जाते हैं।
आप ये सोचें कि आप, आपकी स्टडी आपने किसी दो चार गांवों के ऊपर की या एक पर्टिकुलर किसी कम्युनिटी के ऊपर की और उस उन फाइंडिंग्स को आप दूसरी कम्युनिटी के ऊपर भी जनरलाइज करना चाहेंगे तो उसके लिए आपके ऊपर कोई बंदिश नहीं है। ये क्वालिटेटिव स्टडीज की एक खासियत है, एक कैरेक्टरिस्टिक है। तो इसलिए क्वालिटेटिव स्टडीज जो होती हैं ये इन डेप्थ स्टडीज होती हैं, सैंपल साइज इंपॉर्टेंट इसमें नहीं होता है और इसको विश्लेषण जब किया जाता है या घटनाओं का जब विवरण सामने रखा जाता है, अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशन जब सामने रखी जाती हैं, तो रिसर्चर की रिफ्लेक्शंस उसमें परमिसिबल हैं, सब्जेक्टिविटी का एलिमेंट उसमें परमिसिबल है और किस तरह से घटना की व्याख्या जो है वो आप वहां पे करते हो, वो किस तरह की परिस्थितियां हैं, कंटेक्सचुअलाइजेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वालिटेटिव रिसर्च में। किस संदर्भ में हुआ, क्या वहां परिस्थितियां एग्जिस्ट कर रही थी, सामाजिक परिवेश कैसा था, सांस्कृतिक परिवेश कैसा था, उसको ध्यान में रखते हुए क्वालिटेटिव डेटा को एनालाइज किया जाता है। तो इस प्रेजेंटेशन के अब चर्चा के अंत में मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि जब भी आप क्वालिटेटिव रिसर्च करें तो आपके लिए यह जरूरी है कि आप जिस संदर्भ में वो घटना घटी है उस संदर्भ को ध्यान में रखते हुए, उन परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए, वहां का सोशियो कल्चरल सेटअप क्या है, वहां के लोगों का खान पान का तरीका, रहने का तरीका, उनका व्यवहार का तरीका, उन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए फिर आप अपनी फाइंडिंग्स को रिपोर्ट करें और ताकि घटना का विवरण, हमें जनरलाइजेशन के ऊपर नहीं जाना है, सो आप उस तरह से उसका विश्लेषण करके सारी घटना को सामने रखें, उससे आपका जो है स्टडी और आप उस घटना की गहराई में जाने की, एक्सप्लोर that event deep, उसमें wider perspective and in depth perspective दोनों चीजें देने की। वाइडर पर्सपेक्टिव का मतलब यह है कि वहां पे आप मल्टीपल पर्सपेक्टिव्स दीजिए, अलग अलग उसके बारे में क्या विचार हैं लोगों के, अलग अलग तरह से किस किस तरह की धारणाएं हैं उसके बारे में वो मेंशन करिए और गहराई तक उसके कारणों को ढूंढने की कोशिश करिए, क्यों वो घटना घट रही है, क्या संभावित कारण हो सकते हैं, लॉजिक उसके पीछे तर्क देने की कोशिश करिए, उसमें अपनी आप जजमेंट लगा सकते हैं, लेकिन रिलायबिलिटी और वैलिडिटी घटना के साथ के व्याख्या के साथ साथ छेड़छाड़ ना हो, इसके लिए आप ट्रायंगुलेशन करिए, एक्सियल कोडिंग करिए और फिर उन अल्टरनेटिव एक्सप्लेनेशंस को और उन लॉजिक को आप सामने रखिए और एक कहानी के रूप में जो है वो उस रिपोर्ट को सामने लाइए ताकि जो रीडर है उसको, जो पढ़ने वाला है उसका इंटरेस्ट बने।
उसको वो एक रुचिकर चीज लगे कि हाँ ये बहुत अच्छे ढंग से इस घटना की व्याख्या जो है वो की गई है और इसके बारे में जो अलग अलग विचार हैं, अलग अलग जो इसके बारे में धारणाएं हैं, उनको यहाँ पे रखा गया है। और एक और चीज जो मैं अंत में आपसे कहना चाहूंगा वो आप ये ध्यान रखें कि देखिए जितने भी क्वालिटेटिव रिसर्च के मेथड, चाहे वो फॉरेन के हमारे जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने दिए हैं, बट अगर हम रिसर्च भारतीय संदर्भ में कर रहे हैं तो उस भारतीय संदर्भ में हमारी भारत की परिस्थितियां कैसी हैं, उस पर्टिकुलर सिचुएशन, किसी कम्युनिटी की, किसी पर्टिकुलर एरिया की situation and site is very important. किस साइट के ऊपर वो आपने रिसर्च की, उस साइट की सामाजिक सोशियो कल्चरल कंडीशंस क्या हैं, उन भारतीय परिस्थितियों में या उस जगह की विशेष सामाजिक सांस्कृतिक परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए फाइंडिंग्स जो है वो आपने सामने रखनी है। हमें उतना ज्यादा ओवर एंथुजियास्टिक नहीं होना है, या मेथड उनका होगा फॉरेन वालों का, विदेशियों का हो सकता है, मेथडोलॉजी उनकी हो सकती है, लेकिन उस मेथडोलॉजी को जो यूज करना है, उसका जो उपयोग करना है, उसका जो भारतीय संदर्भ है या हमारा जो स्थानीय संदर्भ है, सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ है, उसको ध्यान में रखते हुए फिर डेटा का विश्लेषण हो और उसके आधार के ऊपर उस घटना का विवरण और उसके बारे में अलग-अलग धारणाएं जो हैं हमारी स्थानीय सांस्कृतिक, सामाजिक, आर्थिक जो भी परिस्थितियां हैं, जो भी यहाँ के तरीके हैं, जो भी यहाँ का रीति रिवाज हैं, उसके आधार के ऊपर जो है वो विश्लेषण करके जो है वो सारी की सारी घटना जो है वो सामने रखी जाए और हमारे जो शोध के परिणाम हैं उस तरीके से और उसकी जो उपयोगिता है या उसकी जो अनुपयोगिता है वो सामने रखी जाए, तब वो अपने आप में शोध जो है वो अपने आप में फायदेमंद होगा, उपयोगी होगा और जो हमारी यहाँ की परिस्थितियां हैं उनको उबारने में वो जो है या उनको सुधारने में जो है वो वहां पे सहायक सिद्ध होगा। तो इस इसके अंत में मैं आप लोगों से अब विदा चाहूँगा। बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद, आप लोगों ने सुना। और teacher education in India doctor Somu Singh का भी मैं धन्यवाद करना चाहूँगा कि आ, मुझे जो है वो आप लोगों के साथ इस विषय के ऊपर जो है वो चर्चा करने के लिए उन्होंने जो है वो यहाँ पे इनवाइट किया था। Thank you very much, thank you.